यह यह सब गाइस के सब सभी लोग वेलकम बैक टो नहीं गेम प्ले वीडियो तो जैसा कि आपको याद होगा कि पिस्टे वाली वीडियो में हमने बनाया था अपना यह आटमाटिक जाइंट वीड फार्म जो कि मैं आपको भी दिखाता हूं यह रहा और मैंने आपसे मैंने से और बड़ा कर दिया आप देख लीजिए पहले यह तीन टेरिस फार्मिंग फ्लोर्स का था लेकिन अब यह छे टेरिस फार्मिंग फ्लोर्स का बन गया है तो जो मेरा आटमाटिक शोगर के इंट फार्म था उसे बाइगा बता रहा हूं मैं जितना टाइम उसे बन बनाने वाले हैं और आज ही मैंने तोड़ा था बहुत है डिक का काम है तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पास वीट हो गया 64 12 इस चेसमें 64 64 41 वीट सीड्स हैं इसमें 64 64 50 64 5 यह चोटी वाली में 40 64 20 और इसमें 64 51 तो यही था अपना यह वीट फार्म का टॉपिक और अब हम चलते हैं नीचे अपना ऐसे थोड़ी जाओंगा मैं बिल्कुल हीरो स्टाइल में जाओंगा जैसे करते हैं बिना पारशूट के बूर डारेक्ट पानी में तो चलिए गाइस अब हम अपना आटमाटिक वीट वह सब मैं वीट वाम की बोल देता हूं बार बार शुगर क इंफाम बनाना शुरू करते हैं लेकिन सच में बहुत मिनत लगी थी उसे तोड़ने में तो मैं आपसे सारा समान लेने के बाद ही मिलता हूं अब डिरेक्ट पहले अपने कुछे महाशे को से आप मिल दा देते हैं यह मेरे डॉगी जो उस दिन हमें दिखे थे लास्ट वाली वीडियो में तो इसका मैंना भी कुछ नाम नहीं रखा मैंने इस अपना फेवरिट पैट बना दी तो मैं आपसे सामान लाने के बाद मिलता हूं तो कि देख सकते हैं मैं अपना सारा समान लिया हूं जो जिस समान की जुरत थी तो अब हम अपना आटमाटिक वीड़ पाम बनाने के लिए चलते हैं तो मैं उसी जगा पर बनाऊंगो जहां पर पहले मैंने बना रखा था तो यह रहा मेरा सेंटर पॉइंट तो मैं आपको इसके एक और खोद दो यहां से एक और और यहां पर है क्या होगा यह कैसा गया तो तो हम इस तरफ खोदते हैं स्टो फिर सप्र लिए एक तो तो बस इतना बहुत है और मेरी शेवल इत्ही चाहर कि क्या बताऊं तो अब यहां से आपको कनेक्टर ने चस्त के साथ हॉपर्स तो म एक दो ऐसे दी लगेगा उपर जाना पड़ेगा तो दो तीन और ये चार हो गया चार तो अब ये ज़रूरी नहीं कि आप इसे तीन का ही बना है आपकी मर्जी आप इसे चाहें तो चार का भी बना सकते हैं पांच का भी बना सकते हैं छे का भी बना सकते हैं जितना बड़ आ बनाओंगा मैं लेकिन अभी तीन का ही रहने देता हूं बाद में चार का बढ़ा देंगे तो ग्रास व्लॉक यहां पर कवर करो और यहां पर पानी डाल दो और पानी के लिए मुझे और वह बनाना पड़ेगा सबसे पहले तो इंपानीट वाटर सोर्स की बनना फिर क्योंकि फिर ड़ो ते ग्राउण य और यह बन गया मार अटमेंट OR इन्फानेट वारे सोर्स अब इसे डालो कि अम्पे भी ताक कि इन्फानाइट हो जाए तो हो गया भी डाई जई कु आओ जाता हूँ कुछ में नकुछ भूल गया ना भूल गया चलोमी लाते हैं में कुछ ने कुस ने भटी जाता हूं तो दो खाना भूल गया वीड शोगर टा मिला सबीत को यहता चाहिए जब खम कम पढ़ जाएंगे तो अभी हम चलते हैं आप अपने शोगर केंट फार्म की तरफ तो ओके गईज हमाच हुए और हम लेते हैं अपना शोगर केंट शोगर केंट पर मुझे दोबारा से लगना पड़ेगा बीच में क्योंकि यहां पर आप शोगर केंट लगाएंगे और यहां पर फिर आपको पीछे प्लाइंक्स लगाने और मैं इसे अभी चार काई कर देता हुआ हूं कि ताकि फिर वो छादा प्रेडियूस हो तो जादा अच्छ लगेगा क्याने लाइक मोर्न ओड-डेक्शन तो और अच्छ लगे गा और मजाएगा 계속 के तो बहा द के लग नगे चाचा चिचा अच्छा नीचे को भी ग्रास भॉक है प्हले से तो यह से बन कर हो और यहां से इसको connect करो, अब यह नीचे कूल लग जाता हूँ, और यह हो गया connect, अब इसे तोड़ो, और फिर इसको डालना पड़ेगा, यहां से पानी, तो पानी, आजा पानी दबानी, तो यहां पर यह हमें शुकर के इन लगाना है यहां पर फिर आपको यह plank से cover कर देना ह इसके पीछे, तो फिर आपको अपना लाना है piston, और वो जरूरी नहीं कि आप sticky piston लाए या फिर normal piston लाए, आप कोई सा भी piston ला सकते हैं, वैसे मैं prefer करूँगा कि आप normal piston लाए, और आपके हाथों में होना चाहिए observer, तो piston को आपको इस तरह लगाना है कि इसका जो मू है, जह याप को ओक वोटने लगाना, आपको यहां पर सिर्फ स्टोन लगाना पड़ेगा क्योंकि स्टोन से फिर वो और अच्छा लोग आएगा और वो आपकी मरजी, आपको कोबल स्टोन लगाना है, या पर normal स्टोन लगाना है, तो मैं यहां पर पहले planks लगा देता हूं, ताक है हमारे स्टोन, मैं कोबल स्टोन लिया है, कोबल स्टोन से बहुत अच्छा लोग आता है, बहुत अच्छा तो नहीं कह सकते, अच्छा लोग आता है, हाँ, तो यह मैंने लगा दे कोबल स्टोन, और यहां पर आपको लगाना है बड़ेट स्टोन डस्ट, से इसका connection पूर एक डोथीन एगव भी एगव थीन एक दोथीन एगव दो थीन एक दो तीन तुझ क्यों लगा हो एव तो जो जैसे किस में लगड़ें रहने को निकल पाहि दिफ कोसे एगव पर सकति में एक दो लुग दीन एक दो थीन एक दो थीन 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 15 16 18 19 20 21 22 24 25 26 27 28 29 तो अब हम इसे टेस्ट करते हैं बहुत मेनत लगती है यह मेरे ख्याल से सबसे डिफिकल्ट है बनाना शुगर के इन फार्म नहीं मतलब कहने को तो इजी है यह बनाने को लेकिन जब बनाना बनाओगे न आप तो आपको यह बहुत मुश्किल लगेगा तो रात भी हो गई है हमें सोने जाना पड़ेगा तो गैस मैं आपको डिरेक्ली एक काम करता हूँ मैं सोने के बाद फिर ये पूरा बनाने पर मिलता पर पहले तो हम सो जाते हैं तो फिर मैं आपको डारेक्ली सोने के बाद ही मिलता हूँ अब सुबह को जब यह एक लाइन पूरी हो जाएगी तो कि गाइस एक लाइन पूरी होने वाली हमारी सच में बहुत दिक्कत बहुत ठक्या हुए अगर आपको यह लगता है कि मैंने यह क्रिटिव में बनाया तो आ यह और अभी तो चारो तरफ से ग्लास कवर करने मुझे उसमें बहुत प्रॉब्लम होगी तो करते हैं और अभी तो यह एक ही लाइन बनाई है और इसको बनाने में आप यकीन नहीं करोगे मुझे डेड़ घंटा लगा है वन वना 30 मिनिट्स इतनी देर एक लाइन कंप्ली करने में किती देर लगेगी और वैसे वी मैं आपको बता दूं मैं इसमें मैंने इसको हाइट में रखा है चार दो सॉरी दस जिससे कि हमें फिर चार इंटू टैन फॉर्टी एक लाइन से फॉर्टी शुगर केन मेलेगा जब अग जब वो पूरा काम करेगा कोई नहीं और यह हमने चालू पड़ती है और नीची चलते हैं एक एच्पी जाएगी हाफ नहीं गई कोई नहीं अब हमारी पीरोनेस ड़ लग रहा है ग्लास पर ना गड़ जाओं वी आर अप्रो हम प्रो हैं यूगाइस बच्पन से प्रो हैं हमेशा प्रो ही रहेंगे तो ग्लास हम पनाने के बाद मिलता हूं तो पहले मैं आपको यह एक की हाइट दिखा दू कि कितना बड़ा है उसके लिए मुझे अपने वीट फार्म पर जाना पड़ेगा तो चलो चलते हैं पर कैसे चटरा है तो गाइस हम आप यहाँ पर आचुके हैं मुझे सब से पीछे जाना प परकुली है यहाँ यहाँ तो कि काइस से धुल्ला दिख रहा है कि यह एस बाद मुझा वीट फार्म से बीजादा उचा है इस वीट फार्म से भी जादा बढ़ा हए यह है सुगर गें फार्म की एक लाइन तो हम अपनी पीरों ने अउस दिखा कि फिर्सें अप्र्सथि चार्ड लाइन कम्प्लीट करने कितनी ऐसी तैसी हो जाएगी वही यह वैसे यहां से बहुत बढ़ा है यह बहुत अच्छी तरह से वीट प्रेड्यूस करेगा मुझे कोई चिंता नहीं है उस बारे मैं तो तो कैसे मैं आप से यह पूरा बनाने के बाद ही मिलूंगा बहुत पूरे के पूरे साड़े चार घंटे बाद हमारा शुगर के इंपाम पूरा हुआ है साड़े चार घंटे गाइस मामूल ही नहीं हो तो साड़े चार घंटे बाद हमारा वीट वाम पूरा बना है और वह लग भी बढ़िया रहा है इसमें भी कोई शक नहीं है वह बहुत अ लग रहा है कि मुझे तो काफी अच्छा लगा वह मैंने उसको पूरा ग्लास से कवर कर दिया तो तूप योटक यहां पर डाल दो इसे जा होगा इसाल जैसे डी रांग तो इसमें मैं वीड सीट्स वाद में लगाऊंगा अभी हिम्मत निये लगाने की तो फानी अपने चीज़ चला जाएगा और इसको कनेक्शन में आफ कर दूँ और इसमें देखे काई यह मारा दीरे-दीरे करके वीड आता रहेगा मजा आता रहेगा खाना खाते रहेंगे हम तो अब हम अपनी पिरोनेस देखके बगवान का नाम लेके कूदो उपर शीपे क मुझे अपना हॉर्स का घर भी एक बार तुड़वा दम पड़े गया तो अभी हम जारा एक मिनिट के लग मुझे घर में कुछ काना मैं मैं आप वो घर के तरस से दिखाता हूँ यह तो चलो चलो कहां टक गया यार यहां से आएगा अच्छा व्यू तो यह देखे काई सी कि ऐसा है हमारा शुगर के इंफानों और गैस अगर आप सूचे हो कि वहाँ पर तोड़ा किसली है आपने तो अभी बताता हूँ मैं किसली तोड़ा है बूम पैर में लग गई तो यह दरसल मैंने इसले बनाए क्योंकि मेरे पास कोई रास्ता बचा नहीं था नतर जाने के ले तो मै ने सोचा कि आपsy रास्त बच्श का पूरा कवर हो गया था चारो तरफ से मैंसे क्सपेस बानने बूल जहां से मंदाख तो इसलिए मैंने अंडर ग्राउंड रास्ता बना दिया यहां पर तो यहां से हम जाएंगे यहां पर हमारा मिल जाएगा हमें चेस्ट और यहां पर हमारा सुष्टी फोवन शुगर केंड तो इसे काफी अच्छा काम कर रहा है साड़ चार घंटे में पूरा कमटी टोने के इतना तो डिसर्फ करता है गाइस इसको बनाने में बहुत स्यादा मैं लगी अगर यह वीडियो डिली तो यह फिर से निये बनाऊंगा यह वीडियो अल्रेडी में तीन बार बना चुका हूं तो चलो कोई बात निकाई आज की सारी वीडियो में इतना ही अगर आपको यह कर दो बहुत ज्यादा मैनत लगी है अगर आप इस वीडियो को लाइक करोगे तो मुझे बहुत खुशी होगी और नेक्स टाइम में और अच्छी चीज़ बनाने की ट्राय करूंगा तो चले गाइस है राच कि इस वाली वीडियो में एतना ही अगर आपको यह वाली वीड में तब तक के लिए गूडबाई